Hello friends, INVESTFOREVER में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और हम बात करने वाले, देखिए एक वीडियो अपलोड करी है, वो अपलोड हो रही है और जैसे अपलोड हो जाएगी आपको एक न्यूज़ मिलेगी बोनस से रिलेटेड, क्या हमें क्या STRATEGY अपनानी चाहिए क्या नहीं अपनानी चाहिए उससे रिलेटेड। और एक और न्यूज़ आई है जिसमें कंपनी ने धमाल मचा दिया आईटी सेक्टर की, मतलब छोटी सी कंपनी और धमाल मचा दिया, बेहतरीन रिजल्ट और BUYBACK की न्यूज़ भी दे दी है। तो उसकी STRATEGY कैसे होती है, दोनों की STRATEGY अलग होती है, तो दोनों की STRATEGY के हिसाब से काम करोगे तो पैसा बनता हुआ नजर आएगा। क्योंकि मैं उस STRATEGY को पहले भी अप्लाई कर चुका हूँ, सीखा है उससे, सीखने के बाद अगर हम, अ, काम करते हैं तो अच्छा पैसा बनता है। तो सीखने के लिए आपको क्या करना है, वीडियो देखनी है। वीडियो यहाँ पर आपके लिए बहुत सारी वीडियोज डेली बेसिस पर लाई जाती है, डेली वीडियो को देखिए, रिपीट करके देखिए ताकि आपको नॉलेज मिल सके। बाकी कल की डेट में 3 वीडियोस बनाई गई थी, यहाँ पर इन वीडियोस को जाकर देख लीजिए, प्लेलिस्ट को गो थ्रू करिए, प्लेलिस्ट आपके लिए बना रखी है। इसके अलावा अगर हम बात करें आ, तो आपको यहाँ पर कोई बैंक सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करनी है। तो उस कंपनी की आ, क्या डेट है, रिकॉर्ड डेट क्या है, सब चीज़ से रिलेटेड हम बातें करेंगे। तो आइए वीडियो की तरफ चलते हैं और देखते हैं कौन सी कंपनी है। तो सबसे पहले न्यूज़, सबसे पहले BUYBACK की न्यूज़ आपके सामने है। देखिए आपके सामने आप, approve the proposal of buyback of equity shares of company, मतलब कंपनी का प्राइस क्या चल रहा है, 193, एक सौ तिरानवे रुपए का शेयर चल रहा है और यहाँ पर तेरह लाख तैंतीस हजार का शेयर यहाँ पर कंपनी खरीदेगी। ओके, आ, कितने म-, मतलब उनतीस करोड़ रुपए से ज्यादा, उनतीस करोड़, निन्यानवे हजार, मतलब लगभग लगभग तीस करोड़ के आसपास ही कंपनी खर्च करेगी, इससे ज्यादा नहीं। और BUYBACK का प्राइस क्या है, 225। तो कंपनी एक सौ तिरानवे रुपए के प्राइस पे चल रही है, 225 रुपए का BUYBACK है। STRATEGY क्या आपको बनानी है, क्या आपको BUYBACK में शेयर देने हैं कि नहीं देने हैं, वो हम अभी लास्ट में बात करेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक डेफिनेटली देखिएगा। इसके अलावा यहाँ पर बात करें रिकॉर्ड डेट, तो यहाँ पर रिकॉर्ड डेट देख सकते हैं, यहाँ पर इकतीस, सत्ताईस अगस्त 2021 को यहाँ पर इसकी रिकॉर्ड डेट है। टेंडर ऑफर के थ्रू यहाँ पर शेयर, अ, आपके लिए जाएँगे। तो टेन, अ, इस, ये देखिए, अ, जब BUYBACK आता है दो तरीके से शेयर लिए जाते हैं, या तो ओपन मार्केट से लिए जाते हैं या फिर टेंडर ऑफर। ओपन मार्केट से देखिए यहाँ पर जो सेकेंडरी मार्केट में जैसे हम शेयर खरीदते हैं वो भी यहाँ पर शेयर खरीदते रहते हैं, जैसे कि अभी इन्फोसिस ने किया था। बट अगर बात करें टेंडर ऑफर की, तो टेंडर ऑफर में क्या होता है, टेंडर ऑफर में यहाँ पर कंपनी अपने शेयर, शेयर होल्डर से लेती है, जो रिटेल इन्वेस्टर्स होते हैं, जो भी उनके, अ, शेयर होल्डर होते हैं, उनसे कहती है कि अपने शेयर आप अगर आपको देने हैं तो आप दे दीजिए। तो उसके थ्रू आप यहाँ पर टेंडर ऑफर के थ्रू यहाँ पर शेयर उन्हें दे सकते हैं। यहाँ पर, अ, उस STRATEGY के थ्रू आपको फायदा होगा या घाटा, उससे रिलेटेड मैं आपको अभी लास्ट में यहाँ पर बात करेंगे। तो अगर हम बात करें यहाँ पर इसके आज रिजल्ट आए हैं, इन मिलियंस में यहाँ पर रिजल्ट है, कंसोलिडेट यहाँ पर रिजल्ट है। यहाँ पर ये इस बार के रिजल्ट है, ये लास्ट क्वार्टर के और लास्ट ईयर के रिजल्ट है। अगर हम बात करें टोटल इनकम की, तो टोटल इनकम आपके सामने है 2986 करोड़ रुपए की यहाँ पर टोटल इनकम है इस बार की। इससे पहले पच्चीस सौ अट्ठानवे, इससे पहले इक्कीस सौ तैंतालीस। तो ईयरली बेसिस पे यहाँ पर टोटल इनकम में जंप है और क्वार्टरली बेसिस पे ही बात करें यहाँ पर अच्छी खासी जंप है। तो मतलब कंपनी ने यहाँ पर ईयरली और क्वार्टरली बेसिस पे काफी बेहतरीन परफॉर्मेंस करके दिखाया। टोटल एक्सपेंस की बात करें तो एक्सपेंस भी यहाँ पर देख सकते हैं, टोटल एक्सपेंस यहाँ पर चौबीस सौ पैंतालीस करोड़ के हुए हैं, इससे पहले बाईस सौ चौवालीस, इससे पहले उन्नीस सौ पचपन। तो एक्सपेंस भी यहाँ पर बढ़ते हुए नजर आया। बट अगर हम बात करते हैं प्रॉफिट बिफोर टैक्स तो पाँच सौ इकतालीस मिलियन इन रुपीज का प्रॉफिट हुआ है। सॉरी मैंने करोड़ बोला इसके लिए, सॉरी मिलियन इन रुपीज का यहाँ पर प्रॉफिट हुआ है। इससे पहले दो सौ चौरासी, इससे पहले एक सौ अट्ठासी। तो मतलब ईयरली क्वार्टरली बेस पे प्रॉफिट हुआ है। और यहाँ पर अगर हम बात करते हैं यहाँ पर टैक्स और ऑल देने के बाद तो कंपनी को कितना चार सौ इकसठ मिलियन से रुपीज का प्रॉफिट हुआ है। इससे पहले दो सौ अड़तालीस था, इससे पहले एक सौ उनसठ। तो ये अगर बात करें ईयरली बेसिस पे तो यहाँ पर फायदा ही है, कंपनी ने बेहतरीन परफॉर्मेंस किया, बट क्वार्टरली बेसिस पे भी यहाँ पर परफॉर्म किया है। तो यहाँ पर कंपनी ने छप्पड़ फाड़ के यहाँ पर जिसे कहते हैं शानदार यहाँ पर आ, बात करें यहाँ पर कंपनी ने अच्छा खासा परफॉर्म करके दिखाया है। बेसिक ईपीएस भी देखे तो एक रुपये पैंतीस पैसे का ईपीएस तीन रुपये छियासी पैसे का हो गया एक साल के अंदर अंदर, और दो रुपये आठ पैसे का ईपीएस तीन रुपये छियासी पैसे। तो कंपनी के रिजल्ट कंसोलिडेट अच्छे हैं और इसी तरीके के रिजल्ट इसके स्टैंड अलोन भी है। ओके, वो आप देख लीजिएगा, वरना देखने की जरूरत नहीं है, यहाँ पर आप स्क्रीनर पे हम देख लेंगे एक बार। तो यहाँ पर कंपनी कौन सी है, R SYSTEM इस कंपनी का नाम है। ओके, यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ इस कंपनी का नाम क्या है, R SYSTEM इंटरनेशनल। तो कंपनी करती क्या है, कंपनी IT company काम करती है IT sector में। अगर यहाँ पर देखिए टेक्नोलॉजी में cloud enables digital platform, internet of things, product engineering, QA testing. यहाँ पर अगर बात करें automation, AI, artificial intelligence and data में कंपनी काम करती हुई नजर आती है। ये सारा इनके काम करती हुई नजर आती है इस प्लेटफॉर्म पे। और यहाँ पर बात करें डिजाइनिंग में experience, re engineering, mobile user experience, X engineering, visual design, यहाँ पर कंपनी काम करती हुई नजर आती है। इसके अलावा इसके क्लाइंट्स की अगर हम बात करें तो जितने भी है मोस्टली यहाँ पर जो क्लाइंट्स हैं इसके फाइनेंशियल एंड इंश्योरेंस सेक्टर के हैं, health care and life science के, रिटेल एंड ई कॉमर्स के, टेक्नोलॉजी, टेलीकॉम, यहाँ पर ये इस सभी सेक्टर में ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। इसके बारे में और भी आप यहाँ पर जान सकते हैं इस कंपनी में देख के इनके पार्टनर्स कौन कौन से, उससे रिलेटेड अगर बात करें गूगल क्लाउड है, automation anywhere, A W S, Microsoft, Salesforce, UiPath, view all partners की अगर हम यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं। और थोड़ा सा यहाँ पर अगर देखते हैं तो यहाँ पर मतलब कंपनी एआई में तो मतलब IT में सेक्टर में काम करती हुई नजर आती है और दिग्गज कंपनी। और इसके रिटर्न की बात करें तो यहाँ पर देखिए वन डे वन वीक तो यहाँ पर छोड़ दीजिए, नेगेटिव में है नो डाउट, बट अगर बात करें one month, three months, okay one month में twenty four percent, three months में ट्वेंटी सिक्स परसेंट, छह महीने में सत्तर परसेंट के आसपास के, और एक साल में यहाँ पर एटी सेवन परसेंट के, दो साल में कंपनी ने तीन सौ बासठ परसेंट के, और जितना लंबा टाइम आपने इस शेयर को रखा है दस साल में सोलह सौ तिरपन परसेंट के रिटर्न है। तो मतलब पोर्टफोलियो में रखने वाला इस यहाँ पर ये शेयर नजर आ रहा है। इसके अलावा यहाँ पर पार्टनर यहाँ पर ओपन हो चुका है। यहाँ पर देखिए माइक्रोसॉफ्ट पार्टनर यहाँ पर गूगल से रिलेटेड यहाँ पर है, गोल्ड से रिलेटेड यहाँ पर है, टैलेंट गोल्ड पार्टनर है, क्योंकि यहाँ पर automation anywhere, UI path, cloud era, यहाँ पर अलग अलग एल, एल एल्ट्रिक्स, यहाँ पर आपने शायद नाम भी नहीं सुने होंगे, मैंने भी नहीं सुने, Boomi, Oracle, SAP, Informatica, Celonis, IBM, MuleSoft, Sitecore, Blue Prism, तो यहाँ पर इनके ये क्लाइंट्स यहाँ पर नजर आ रहे हैं। तो कंपनी अच्छी खासी है और बड़े-बड़े यहाँ पर इनके क्लाइंट्स हैं। इसके अलावा हम बात करें कंपनी की तो देखिए कंपनी ने एक बार स्प्लिट दिया है। यहाँ पर 2014 में दस रुपए की फेस वैल्यू का एक रुपये फेस वैल्यू यहाँ पर होती हुई नजर आई है। और कंपनी का चार्ट पैटर्न देखिए यहाँ पर आज के दिन में यहाँ पर सही चल रहा था। इसके बाद यहाँ पर एक रिजल्ट आया तो अच्छी खासी यहाँ पर स्पाइक आई, दो सौ एक रुपये तक शेयर गया। फिर उसके बाद यहाँ पर एक गिरावट हुई है और ये गिरावट एक अपॉर्चुनिटी है। ओके, सिंपल सी बात कहूंगा, गिरावट एक अपॉर्चुनिटी है। यहाँ पर देखें तो शेयर कभी नौ दस रुपए का हुआ करता था, आज की डेट में अच्छा खासा यहाँ पर रिटर्न दिया ही है, जो कि हम देख सकते हैं दस साल में सोलह सौ परसेंट के रिटर्न। ओके, दो हज़ार छह से यहाँ पर मार्केट में लिस्ट होती हुई नजर आ रही है कंपनी। बानवे रुपए का शेयर पांच अगस्त को था। ये मेरे पोर्टफोलियो में, पोर्टफोलियो में तो नहीं कहूँगा, वॉच लिस्ट में था। इसे मैं क्या कहते हैं वन ट्वेंटी के लेवल से यहाँ पर देखता रहा हूँ, देखता रहा हूँ, बट मैंने इसमें कभी खरीदा नहीं। बट आज की डेट में मैंने यहाँ पर इसके रिजल्ट देखने के बाद यहाँ पर एंट्री ले ली है और जितना गिरेगा मैं इसे बाई एंड डिप्स करूंगा। क्यों करूंगा इससे रिलेटेड आगे बात करें हम वो भी बात करेंगे। फिफ्टी टू वीक हाई की बात करें दो सौ ग्यारह रुपए पर ये शेयर तीस जुलाई को गया था। आज की रेट की बात करें तो लगभग बीस परसेंट के शेयर तीन लाख चौंतीस हजार शेयर यहाँ पर डिलीवरी बेसिस पर उठाए गए हैं। और यहाँ पर अगर डिविडेंड, कंपनी डिविडेंड भी अच्छा खासा देती आई है। और बाईबैक्स की न्यूज यहाँ पर आ गई है, रिकॉर्ड डेट आपको बता दी गई है कब इसकी रिकॉर्ड डेट है। इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पर इक्यावन परसेंट के शेयर प्रमोटर्स के पास है, कोई भी शेयर यहाँ पर गिरवी नहीं है। मार्केट कैपिटल की आ, बात करें तो कंपनी स्मॉल कैप कंपनी है, दो हजार तीन सौ बयालीस करोड़ रुपए की यहाँ पर मार्केट कैप है। पी की बात करें तो एटी, सॉरी, एटीन परसेंट का पी है, आर ओ सी छब्बीस परसेंट का है, पांच परसेंट का ही डेट है, ज्यादा डेट भी नहीं है। प्लेज की बात करें कोई शेयर यहाँ पर प्लेज नहीं है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर पी की बात करें तो देखिए 18% का पी है, सबसे कम यहाँ पर पी नजर आ रहा है, मतलब कंपनी यहाँ पर सभी सारी कंपनी से छोटी नजर आ रही है। और बात करें यहाँ पर आरओसी की तो आरओसी यहाँ पर देखिए 26% की आरओसी है, ना परसिस्टेंट सिस्टम की आरओसी इतनी है और ना ही यहाँ पर कोफोर्ज की इवन है और ना ही बात करें तो यहाँ पर एम्फेसिस की है। तो मतलब तीन चार कंपनी से तो यहाँ पर आरओसी के मामले में यहाँ पर कंपनी नजर आ रही है। छोटी कंपनी, छोटा पैकेट बड़ा धमाका, ऐसी वाली बात हो गई इसमें। अगर बात करें यहाँ पर सेल्स की तो देखिए पिछले बारह क्वार्टर की बात करें कंसिस्टेंट परफॉर्मर रही है और हाईएस्ट एवर यहाँ पर सेल्स आई है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट यहाँ पर बात करें बीच में एक आध बार आया है इनका हाईएस्ट एवर, बट स्टिल यहाँ पर हाईएस्ट एवर में ही काउंट करेंगे। और नेट प्रॉफिट की बात करें वो हाईएस्ट एवर है यहाँ पर पिछले बारह क्वार्टर का। तो ये सारी चीजें बताती है कि consistency as well as highest ever sales और नेट प्रॉफिट कंपनी को और बिग बड़ा बना देता है। सेल्स की बात करें ईयरली सेल्स यहाँ पर देखिए तीन सौ अट्ठाईस करोड़ की सेल्स आज की डेट में नौ सौ करोड़ की सेल्स में तब्दील हो गई है पिछले दस साल में। ओके, धीरे धीरे यहाँ पर बढ़ रही थी, बट अभी कंपनी की नजर में आई है तो और IT के भाग रहा है तो यहाँ पर कंपनी का मार्केट कैप और ज्यादा बढ़ता हुआ दिखाई देगा और कंपनी नजर में आएगी तो ऑब्वियस सी बात है क्लाइंट भी बढ़ेंगे, क्लाइंट बढ़ेंगे, सेल्स बढ़ेगी, सेल्स बढ़ेगा, ऑपरेटिंग प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट बढ़ेगा, और नेट प्रॉफिट बढ़ेगा तो शेयर के प्राइस में अप्रिसिएशन होगा। यहाँ पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखिए हाईएस्ट एवर, नेट प्रॉफिट देखिए आठ करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट एक सौ सत्ताईस करोड़ के नेट प्रॉफिट में हाईएस्ट एवर नेट प्रॉफिट में यहाँ पर तब्दील हो गया। ये चीज इस कंपनी को अब अलग बना देती है और शायद अब ये शेयर कंपनी और भागती हुई नजर आएगी। रिजर्व्स की बात करें 415 करोड़ के रिजर्व्स है। बोरिंग की बात करें 23 करोड़ रुपए की बोरिंग है, थोड़ी सी बोरिंग बढ़ती हुई नजर आई है। फिक्स एसेट अच्छा खासा है। इन्वेस्टमेंट 13 करोड़ रुपए का है। कैश की बात करें तो कंपनी का 250 करोड़ का कैश है। लोन यहाँ पर थोड़ा सा इनका बढ़ता हुआ नजर आ रहा है और जो भी पैसा आता है ऐसा कोई साल नहीं गया नेगेटिव रहे। 124 करोड़ रुपए का कैश है इनके पास ऑपरेटिंग एक्टिविटीज इनकी बुक में दिखाई दे रहा है और 26% का आरओसी है। और यहाँ पर बात करें प्रमोटर्स की 51% की होल्डिंग है। एफ I D I की अभी नजर पड़ी नहीं है, but F I D I की एक बार नजर पड़ी तो यहाँ पर और तुरंत ही यहाँ पर खरीद लेते हैं, जैसे कि हमने लास्ट ईयर में बात करी है, और फिर यहाँ पर भागता हुआ दिखाई देगा। पब्लिक की बात करें तो यहाँ पर बात करते हैं, सॉरी अड़तालीस परसेंट के शेयर है, बट इसमें 48 में से भावुक त्रिपाठी ने यहाँ पर 36% के शेयर ले रखे हैं। और यहाँ पर बात करें ब्रह्म प्रीसियस मटेरियल्स ने यहाँ पर 1.68% के शेयर ले रखे हैं। तो अगर हम यहाँ पर बात करते हैं 37 और 38% के यहाँ पर रिटर्न, मतलब 10% की होल्डिंग यहाँ पर पब्लिक है, जिसमें अभी यहाँ पर एफ I भी आएंगे और डी आई भी आएंगे। और बात करें यहाँ पर ऑपरेटर भी एक्टिव होंगे, तो यहाँ पर जब ये सब चीज यहाँ पर मिल जाएगी तो शेयर प्राइस में किस तरीके का एप्रिसिएशन होगा वो आप खुद यहाँ पर समझ सकते हैं। इसके अलावा बात करते हैं कुछ टेक्निकल्स की, तो यहाँ पर टेक्निकल्स पे हम यहाँ पर आ जाते हैं। देखिए BUYBACK के सबसे पहले तो देखिए यहाँ पर ऑलरेडी कंपनी हाईएस्ट लेवल पर चल रही है। ओके, थोड़ी बहुत यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो थोड़ी बहुत गिरावट हो सकती है, लगभग यहाँ पर 175, 180 के आसपास यहाँ पर शेयर आ सकता है और थोड़ा यहाँ पर टूट सकता है। यहाँ पर आज की डेट में यहाँ पर थोड़े बहुत शेयर यहाँ पर बेचे भी गए हैं, बट यहाँ पर दो सौ पच्चीस रुपए का BUYBACK है। दो सौ पच्चीस रुपए के BUYBACK का मतलब समझ रहे हैं कि उधर तक तो शेयर को जाना ही जाना है। अगर हम बात करें, देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, क्विक हिल एक कंपनी थी क्विक हिल, ओके, और जब भी BUYBACK से रिलेटेड डेटा आता है और BUYBACK कोई भी न्यूज आती है ना तो शेयर भागते ही है। BUYBACK जब ये शेयर यहाँ पर यहाँ पर लगभग एक सौ अस्सी रुपए के आसपास यहाँ पर चल रहा था, ओके, यहाँ if I am not wrong यहाँ पर BUYBACK की न्यूज आई, उसके बाद शेयर तीन सौ रुपए पे जाता हुआ दिखाई दिया, मतलब दो सौ अस्सी रुपए का BUYBACK था if I am not wrong, दो सौ अस्सी दो सौ सत्तर के आसपास। इसके बाद भी यहाँ पर शेयर प्राइस और अप्रिशिएट होता हुआ दिखाई दिया, जस्ट because यहाँ पर रिजल्ट अच्छा है, जस्ट because यहाँ पर, यहाँ पर BUYBACK कंपनी ने खरीद लिया, मतलब अपने शेयर खरीद लिया। तो अगर यहाँ पर इस तरीके से हमें इन्हीं चीजों से समझना होता है और इन्हीं चीजों से समझ के हम काम करेंगे तो इसी तरीके से भागता हुआ। बात करें आरती ड्रग्स, आरती ड्रग्स के रिजल्ट अच्छे नहीं है, इस वजह से वो शेयर अभी भी गिरा हुआ है, उसका ही BUYBACK हजार रुपये आया था तो शेयर वहां पर गए, बट यहाँ पर शेयर प्राइस में अभी भी अप्रिसिएशन है, डेप्रिसिएशन है, जस्ट because शेयर प्राइस यहाँ पर रिजल्ट अच्छे नहीं आ रहे, फिर भी वो शेयर जब उसका आया था BUYBACK वो भागता हुआ दिखाई दिया। तो यहाँ पर BUYBACK आया कितने पे, 225। तो 225 तो आप समझ लीजिए कि ये शेयर भाग नहीं है। अगर हम रिटर्न की बात करें कि 225 के रिटर्न कितने होते हैं यहाँ से, अगर हम करंट प्राइस से बात करते हैं सीधे, तो यहाँ पर 225, हम्म, तो अगर 225 की बात करें तो लगभग 17% के आसपास के शेयर यहाँ 17% के यहाँ पर रिटर्न होता है। 17% तो आपके सामने है। कंपनी के रिजल्ट देख लिए, कंपनी की परफॉर्मेंस देख लिए, सब कुछ आपने देख लिया है। तो ये ये चीज़ें आगे बढ़ने वाली है और मैं इसे मैंने यहाँ पर बाई किया है, ओके, और इसे बाई और, और थोड़ा सा गिरेगा तो बाई ऑन डिप्स करूंगा। क्यों करूंगा? क्योंकि इसका अगली बार के जब रिजल्ट आएंगे उससे पहले ये शेयर ढाई सौ रुपये पहुंचेगा और अगली बार के रिजल्ट और भी अच्छे आने की उम्मीद है और जब अच्छे आएंगे तो शायद ये शेयर आपको तीन सौ रुपये तक जाता हुआ दिखाई दे। तो फिफ्टी परसेंट के मेरे को अपसाइड यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं कि तीन सौ रुपये तक ये शेयर इसी तरीके से जाता रहेगा, ओके, और भागता रहेगा। थोड़ा बहुत गिरावट होगी तो मैं यहाँ पर बाई करूंगा। बाकी यहाँ पर BUYBACK में कभी भी अपने शेयर यहाँ पर मत दीजिए। क्यों? क्योंकि कभी भी आप BUYBACK में यहाँ पर शेयर देते हैं ना तो क्या होता है कि आपके आपके पास पचास शेयर है तो पचास शेयर में से केवल आपके एक और दो ही शेयर यहाँ पर टेंडर के थ्रू लिए जाते हैं, पचास के पचास शेयर नहीं लिए जाते और वो शेयर यहाँ पर अटक जाते हैं। और तब तक आपके दो सौ पच्चीस रुपए के प्राइस के आसपास तो शेयर उसी दौरान जब ये न्यूज आती है ना कि यहाँ पर गए तो दो सौ पच्चीस रुपए के आसपास तो यहाँ पर प्राइस यहाँ पर शेयर का ही आ जाता है। फिर एक यहाँ पर आप बेच नहीं पाते। अगर मैं बात करूं, यहाँ पर एक एग्जांपल दे देता हूँ, तो यहाँ पर देखिए S I S से लिमिटेड, एस I S की अगर बात करें तो शेयर यहाँ पर लगभग चार सौ रुपए के आसपास चल रहा था और यहाँ पर साढ़े चार सौ रुपए का, साढ़े साढ़े पाँच सौ रुपए का यहाँ पर साढ़े चार सौ रुपये का I think, या साढ़े पाँच सौ रुपये का यहाँ पर साढ़े पाँच सौ रुपये का था, बट चार सौ रुपये का यहाँ पर शेयर यहाँ पर साढ़े चार सौ रुपये तक जाता हुआ दिखाई दिया और साढ़े पाँच सौ पे यहाँ पर BUYBACK था तो साढ़े पाँच सौ तक तो शेयर नहीं गया। तो देखिए देखिए इसके आसपास तो यहाँ पर जाता हुआ दिखाई दिया, बट जब BUYBACK के पहले की बात करूँ तो यहाँ पर चार सौ का शेयर आपको चार सौ सत्तर रुपये तक जाता हुआ दिखाई दिया था। फिर उसके बाद एक अच्छी खासी जैसी BUYBACK की न्यूज़ आ गई, BUYBACK सब चीज़ हो लिया, तो आपको जब आपके अकाउंट में क्रेडिट हुए दोबारा शेयर BUYBACK वाले जो वहां से चले जाते हैं, वहां से गायब हो जाते हैं कुछ टाइम के लिए, तो यहाँ पर जो शेयर प्राइस था यहाँ पर चार सौ बीस रुपए पे आता हुआ दिखाई दिया। तो आप चार सौ सत्तर पे बेच सकते थे, बट आपने चार सौ बीस रुपए पे यहाँ पर अपना घाटा करा लिया। आपने शेयर तो आपका एक गया, आई एक की बदले कुछ आपको ज़्यादा फायदा नहीं हुआ, बट आपको घाटा कितना हो गया, चार सौ सत्तर पे जहाँ बेच सकते थे केवल आपने चार सौ बीस पे ही बेचा। तो वो एक समझने की चीज़ है, बट उसके बाद भी शेयर भागता हुआ दिखाई देता है, रिजल्ट के अच्छे आ जाए तो। तो ये इसी तरीके का यहाँ पर आप चीज़ें कर सकते हैं। ये मेरे अकॉर्डिंग है। मैं क्या करूंगा, मैं तो इसे होल्ड करने वाला हूँ तीन सौ रुपये तक, क्योंकि यहाँ पर अच्छे रिजल्ट है। जब तक अच्छे रिजल्ट आ जाए, कंपनी अच्छी खासी है और इसने अभी मूव देना शुरू किया है। यहाँ पर एक सौ पंद्रह से यहाँ पर दो सौ गया है और भी जाता हुआ दिखाई देगा। तो वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कमेंट शेयर करिए, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करके यहाँ पोजीशन लीजिएगा और इस वीडियो को लाइक करें, दूसरी वीडियो को देखिए ताकि इस तरीके की वीडियो आपको डेली बेसिस में मिलती है। So thank you so much, God bless.